Hello guys, welcome back to my channel. आज हम दोस्तों One Word Substitution का पार्ट नाइन देखेंगे। इससे पहले हमने उस पर आठ Video बनाई है, अगर आपने उस Video को नहीं देखा है तो आप जाकर उसे देख सकते हैं, जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आप tgt के एग्ज़ाम देने वाले हो या पीजीटी या CTET हो या यूपी TET हो, कोई सा भी एग्ज़ाम हो, उसमें One Word Substitution पूछा जाता है। तो देखते हैं One Word Substitution। पहला, वन हु इज़ ग्रीडी, एक ऐसा शख्स जो बहुत ज़्यादा क्या ग्रीडी यानी लालची, उसको बोलते हैं एवरिसियस, उसको एवरिसियस बोलते हैं, यानी बहुत ज़्यादा लालची। A person unable to pay his debts, a person यानी एक ऐसा शख्स जो अनेबल यानी अयोग्य है, टू पे देने के लिए, चुकाने के लिए, his debts अपने कर्ज़ को, यानी जो उसने ऋण लिया था उसको देने के लिए वो क्या है, अयोग्य, उसको बोलते हैं बैंकरप्ट, जिसको हम कहते हैं दिवालिया निकलना, उसको बोलते हैं बैंकरप्ट, यानी ऐसा शख्स जो पैसा अपना उधार नहीं दे सकता। अगला देखते हैं, a person who is fond of fighting, एक ऐसा शख्स जो क्या फॉन्ड ऑफ यानी बहुत ज़्यादा शौकीन है किस चीज़ का, फाइटिंग लड़ने का, यानी बहुत ज़्यादा लड़ता भिड़ता है सबसे, उसको बोलते हैं लड़ाकू, जिसको बोलते हैं बेलिकॉज, यानी बहुत ज़्यादा लड़ाकू शख्स। That which happens once in two year, यानी एक ऐसी चीज़ जो दो साल में एक मर्तबा होती है, चाहे वो कोई इवेंट हो, चाहे कोई घटना, कोई भी चीज़ जो दो साल में एक मर्तबा होती है उसको बोलते हैं बाइनियल, यानी द्विवर्षी, दो साल में होने वाली चीज़ को। इस तरह नेक्स्ट देखते हैं, एनिमल विद टू फीट, ऐसे जानवर जो जिनके कितने पैर होते हैं, दो पैर होते हैं, उनको बोलते हैं बाइप्ड, यानी दो पाया, दो पैर वाले जानवर को बोलते हैं हम biped. A person who is rough and ill mannered, यानी एक ऐसा शख्स जिसका जो मैनर है या ढंग है वो क्या है, इल यानी सही नहीं उसका ढंग है, बोल बात का तरीका जो है, यानी उसके अंदर तहजीब नहीं पाई जाती है, संस्कृति नहीं पाई जाती है, ऐसे शख्स को हम बोलते हैं बूरिश यानी गंवार। ऐसा शख्स क्या होता है, गंवार होता है। इस तरह नेक्स्ट देखते हैं, the driver of a cab और टैक्सी कैब, यानी कि ऐसा ड्राइवर जो क्या चलाता है, कैब चलाता हो या टैक्सी वगैरह चलाता है, तो उसको हम बोलते हैं कैबी, यानी कैब चलाने वाला। इसी तरह नेक्स्ट देखते हैं, a thing which can easily broken, a thing यानी कोई भी चीज़ हो, which can easily जो आसानी से हो सकती है, ब्रोकन तोड़ी जा सकती है, यानी जो टूट सकती है उसको हम बोलते हैं ब्रिटल यानी भंगुर, यानी बहुत ही आसानी से टूट जाती है वो चीज़।
नेक्स्ट है परसुएड बाय फ्लैटरी। परसुएड यानी मनाना किसी को, बाय फ्लैटरी यानी चापलूसी से किसी को जब आप मनाएंगे उसको बोलते हैं कैजोल, यानी खुशामद करना, कैजोल करना, यानी फ्लैटरी यानी चापलूसी से उसको, उसको आप मनाते हैं किसी काम के लिए। इस तरह नेक्स्ट देखते हैं art of beautiful hand writing, यानी कैसा हुनर, एक ऐसा आर्ट है, कला है, किस चीज़ की राइटिंग यानी लिखने की, वो कैसा लिखता है, बहुत ही खूबसूरत, तो उसको बोलते हैं कैलीग्राफी यानी सुलेख उसको बोलते हैं, यानी बहुत ही अच्छी जो हैंड राइटिंग वगैरह हम देखते हैं या इधर उधर लिखी रहती है वो होता है कैलीग्राफी उसको बोलते हैं, और जो लिखता है उसको बोलते हैं हम कैलीग्राफर। ठीक है, उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको Video पसंद आई होगी। अगर आपको Video पसंद आई तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching my video.